तो नमस्कार दोस्तों, आज COFORGE लिमिटेड कंपनी ने अपने क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स को पब्लिश कर दिया है और आज की इस वीडियो में हम इन रिजल्ट्स को एनालाइज करेंगे और साथ साथ हम वीडियो के एंड में ये भी बात करेंगे कि इन रिजल्ट्स के बेसिस पे हमें अपना इन्वेस्टमेंट डिसीजन कैसे लेना चाहिए कि अगर हमने ऑलरेडी अपना पैसा इन्वेस्ट किया हुआ इस कंपनी में तो हमें क्या करना चाहिए, या अगर हम नया पैसा अपना इस कंपनी में इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं तो क्या ये सही टाइम है इस कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए। दोस्तों पहले बात करते हैं कंपनी के रिजल्ट्स के बारे में और रिजल्ट्स में सबसे पहले हम चेक करते हैं कंपनी के रिवेन्यू। और इस क्वार्टर में कंपनी के रेवेन्यू आए हैं दो हज़ार छप्पन करोड़ रुपए, जबकि पिछले क्वार्टर में उन्नीस सौ उनसठ करोड़ थे और पिछले साल के दिसंबर 2021 क्वार्टर में कंपनी के रेवेन्यू सोलह सौ अट्ठावन करोड़ थे। यहाँ पर देखें तो क्वार्टर क्वार्टर बेस पे कंपनी के रेवेन्यू में पाँच परसेंट ग्रोथ आई है और ईयर ऑन ईयर बेस पे कंपनी के रेवेन्यू में चौबीस परसेंट ग्रोथ आई है। तो दोनों ही पैरामीटर पर देखें तो कंपनी के रेवेन्यू में ग्रोथ आई है। ऐसी अगर हम बात करें कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट की, तो इस क्वार्टर कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट आया है तीन सौ साठ करोड़ रुपए का, जबकि पिछले क्वार्टर में ये तीन सौ सैंतीस करोड़ था और पिछले साल के दिसंबर 2021 क्वार्टर में कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट तीन सौ तीन करोड़ रुपए था। और यहाँ देखें हम तो क्वार्टर क्वार्टर बेस पे कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट सात परसेंट से इंक्रीज हुआ है और ईयर ऑन ईयर बेस पे कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट उन्नीस परसेंट से इंक्रीज हुआ है। तो कंपनी ने रिवेन्यू और प्रॉफिट दोनों में ही काफ़ी अच्छी ग्रोथ दिखाई है। इसके अलावा बात करें कंपनी की ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की, तो इस क्वार्टर में कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन आ रहा है सत्रह परसेंट का। पिछले क्वार्टर में भी ये सेम सत्रह परसेंट था, लेकिन पिछले साल के दिसंबर 2021 क्वार्टर में कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन अट्ठारह परसेंट था। और यहाँ पे देखें तो क्वार्टर क्वार्टर बेस पे तो कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन सेम ही है, लेकिन ईयर ऑन ईयर बेस पे ये एक परसेंट पॉइंट कम हुआ है। उसके अलावा हम बात करें कंपनी के नेट प्रॉफिट की, तो इस क्वार्टर में कंपनी का नेट प्रॉफिट आया दो सौ छत्तीस करोड़ रुपए का, जबकि पिछले क्वार्टर में ये दो सौ इक्कीस करोड़ था और पिछले साल के दिसंबर 2021 क्वार्टर में कंपनी का नेट प्रॉफिट एक सौ सत्तानवे करोड़ था। और यहाँ देखें हम तो क्वार्टर क्वार्टर बेस पे कंपनी का नेट प्रॉफिट सात परसेंट से बढ़ा है और ईयर ऑन ईयर बेस पे कंपनी का नेट प्रॉफिट बीस परसेंट से बढ़ा है। ऐसी अगर हम बात करें कंपनी की अर्निंग पर शेयर की, तो इस क्वार्टर में कंपनी की अर्निंग पर शेयर आ रही है सैंतीस रुपये सैंतीस पैसे, जबकि पिछले क्वार्टर में बत्तीस रुपये निन्यानवे पैसे थी और पिछले साल के दिसंबर 2021 के क्वार्टर में कंपनी की अर्निंग पर शेयर तीस रुपये सत्रह पैसे थी। यहाँ पे हम देखें कंपैरिजन तो क्वार्टर क्वार्टर बेस पे कंपनी की अर्निंग पर शेयर तेरह परसेंट से इंक्रीज हुई है और ईयर ऑन ईयर बेस पे कंपनी की अर्निंग पर शेयर जो है वो चौबीस परसेंट से इंक्रीज हुई है। तो इस तरह से हम देखें तो लगभग सारे ही पैरामीटर पे कंपनी ने यहाँ पे हमें ग्रोथ दिखाई है। और अब अगर हम बात करें कंपनी के आज की डेट के करंट शेयर प्राइस की और वैल्यूएशन की, तो आज की डेट का कंपनी का शेयर प्राइस आ रहा है इकतालीस सौ रुपये का और इसके हिसाब से ये कंपनी एक फेयरली वैल्यूड कंपनी है, यानी कि कंपनी जितना पैसा कमाती है उसी हिसाब से इसकी वैल्यूएशन आज के डेट में आ रही है। अगर हम बात करें प्राइस बाय अर्निंग रेशियो की तो वो सेक्टर के हिसाब से थोड़ी सी हाई है। कंपनी का जो प्राइस बाय अर्निंग रेशियो चल रहा है वो है 36 का और सेक्टर का जो पी बाई है वो 27 का चल रहा है। लेकिन हमने कंपनी को डिस्काउंटेड कैश फ्लो एनालिसिस हिसाब से वैल्यूएशन करा है कि कंपनी कितना फ्री कैश फ्लो जनरेट करती है उसके हिसाब से इसकी कितनी वैल्यू बनती है। तो उस हिसाब से आज की डेट में ये कंपनी एक फेयरली वैल्यूड कंपनी, यानी कि कंपनी जितना पैसा कमाती है उतने ही प्राइस पे इसके शेयर आज की डेट में मिल रहे हैं। तो अब अगर हम बात करें अपने Invesment डिसीजन की, तो अगर आपने ऑलरेडी इस कंपनी में पैसा इन्वेस्ट किया हुआ है तो मैं आपको बता दूं, मैं तो हमेशा यही सलाह देता हूं कि हमें खरीदने से पहले शेयर प्राइस देखना चाहिए, खरीदने के बाद में हमें कंपनी का बिजनेस देखना चाहिए कि बिजनेस सही चल रहा है तो हमें उसको होल्ड कर रखना है, चाहे उसका प्राइस बढ़े या घटे, क्योंकि प्राइस जो है वो प्रॉफिट के साथ साथ धीरे धीरे अपने आप ग्रो हो जाता है लॉन्ग टाइम के अंदर। यानी कि खरीदने से पहले तो हमने बिजनेस भी देखना है, उसका प्राइस भी देखना है, लेकिन जब हमने सस्ते प्राइस पे खरीद लिया है उसके बाद में हमें उसको बिजनेस को ध्यान रखना है कि बिजनेस क्या चल रहा है। तो इस कंपनी का बिजनेस हमने देखा अच्छा चल रहा है, प्रॉफिट भी इंक्रीज हो रहा है, रेवेन्यू भी इंक्रीज हो रहे हैं, तो अगर हमने अपना पैसा इन्वेस्ट किया हुआ है तो हमें उसको इन्वेस्टेड ही रहना चाहिए। दूसरी बात है नया पैसा इन्वेस्ट करने की, तो आप देख रहे हो कंपनी फेयर प्राइस पे है, तो मैं जनरली ये एडवाइस करता हूँ कि हमें कंपनी को मार्जिन ऑफ सेफ्टी के साथ खरीदना चाहिए, यानी कि जब अंडर वैल्यूएशन कंपनी हो उसमें पैसा अपना इन्वेस्ट करना चाहिए जिसका बिजनेस भी बढ़िया हो। तो उस हिसाब से देखें तो कंपनी फेयरली वैल्यूड है, तो अगर हम इसमें पैसा डालेंगे तो हमारा रिस्क बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो सकता है कि जो अभी रिजल्ट्स आए हैं बाद में कैसा रहे, कंपनी का बिजनेस कोई अप डाउन हो जाए तो हमें थोड़ा उसमें रिस्क बढ़ जाता है। तो इसलिए मैं तो यही प्रेफर करूंगा आपको कि आपको अंडर वैल्यूएशन कंपनी में ही Invesment करना चाहिए। बाकी आप अपने हिसाब से भी डिसीजन ले सकते हैं कि आपको क्या ठीक लग रहा है, उस हिसाब से आप कर सकते हो। और इस हिसाब से अगर देखें तो कंपनी के रिजल्ट्स के बारे में आपको डिटेल नॉलेज दे दी है। आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और साथ-साथ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much.